दोस्तों बहुत ही बहुत ज़ादा मन्हुस खबर आई है लता जी को लिखा है लता जी हमारे बीच में नहीं है यह सुनकर कोई भी कलाकार क्या कहेंगा कलाकार क्यों हम हर आम और खास आदमी की ज़ंदेगी में लता जी बहुत बड़ा बहुत रिस्पेक्टेट मुकाम रखती है मैं थी तो कभी नहीं कमगा उनके लिए वो थी नहीं वो है वो हमेशा रहेगी चाहे मां और बेटे के लिए गाना गाना हो चाहे प्रेमिका के लिए चाहे परिवार के लिए चाहे किसी भी भजन कृतन क कि कोई भी इमोशन का गाना जो है उन्होंने गाया है और यही वज़े है कि हम दुख और सुख में हमेशा उनका गाना सुनते हैं और अपने आपको अपने अपने समय को एक उसको टेक करने हैं आधा यी नियुल कर यकिन नहीं है होगा हकि हमारी दीदी मासरस्वति दर्ती की मासरस्वति और दी स्वर्वकोटी सारे रिकॉर्ड सारे अव्ड सारे रिवार्ड से उपर हमारी लता दीदी धर्ती पर रहने वाली आसमा आसमा थी वो चली गई लता दीदी मैं सुनकर यह मैं समझ नहीं पा रहा हूँ कि क्या लोगों पर क्या बितर होगी हम सब पर क्या कि म्यूजिक संगीत जो है वो संगीत की मा कह सकते हैं संगीत की बेटी कह सकते हैं संगीत का परिवार जो है वो कहीं न कहीं है अनात हो गया है हर घर में उनकी उपस्तिती जाने जाने में हमेज़ है रही है सब का एक पर्सनल खुद का लॉस लटा जी का जाना जो है व मैं समझता हूँ कि लटा दीदी का जाना जो है वह हम जैसे चोटे कलाकर तो उस यही कह सकते हैं कि लटा दीदी एक दोबारा के पैर जोने का स्वभागे प्राप्त हुआ लेकिन आपका काम इतना बड़ा है आप इतनी खुद बड़ी है कि धरती पर जब जब संगीत जब तक संगीत को समझा जाएगा